दोस्तों डेली लाइफ में यूज़ करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई गैजेट होता है तो वो एक torch लाइट होता है। तो मैंने इस चैनल में काफ़ी सारा एवरेडी के torch लाइट का रिव्यू किया है, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। और आज आपके लिए मैं लेकर आया हूँ D P nine one seven eight B torch light का रिव्यू। ये डी पी कंपनी का है और ये जो torch लाइट है ये आप ऑनलाइन खरीद सकते हैं। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये जो torch लाइट है D P nine one seven eight इसका कंप्लीट रिव्यू बताने वाला हूँ। इसका परफॉर्मेंस कैसा है, इसका बैटरी बैकअप कैसा है, इसका रोशनी कैसा है और अंधेरे में आप इसको कैसे यूज़ करेंगे, इसमें कितना कितना मोड है और उसको कैसे आप यूज़ करेंगे, सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। तो मैंने दो torch लाइट एक साथ खरीदा है और एक का Giveaway होने वाला है और एक का मैं रिव्यू करूंगा। तो इसको मैं ओपन कर चुका हूं और ये जो है ये सील पैक है। तो आप में से किसी व्यूअर को ये मिलने वाला है Giveaway के अंदर। तो Giveaway में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको क्या करना होगा मैं वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा। तो ये जो D P nine one seven eight B torch light है तो इसके बारे में जानते हैं। तो आपको अगर ये torch लाइट लेना है तो आप ऑनलाइन खरीद सकते हैं। तो आप अगर ऑनलाइन खरीदेंगे तो आपको इस तरह का पैकेट में आपको देखने को मिलेगा। तो बॉक्स कंटेंट की बात करें तो आपको एक माइक्रो यूएसबी केबल देखने को मिलेगा और केबल का क्वालिटी अच्छा नहीं है। और उसके बाद आपको torch लाइट देखने को मिलता है और torch लाइट के अंदर एक सील आपको देखने को मिलता है। तो इसको आप अगर पील करेंगे तो ये इसका जो स्विच है ये ओपन हो जाएगा। तो इसको आपको साइड में फेंक देना है। तो हम लोग torch लाइट देख लेते हैं, इसको सबको साइड में रखते हैं। तो ये हमारा D P nine one seven eight B torch light है। तो आप देख सकते हैं कि इसका डिज़ाइन कैसा है। तो डिज़ाइन में आपको यहाँ पे torch के ऊपर एक लाइन लाइन देखने को मिलता है। तो अच्छे ग्रिप के लिए ये लाइन यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे आपको D P nine one seven eight B इसका जो लोगो है और इसका जो मॉडल नंबर है आपको यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे एक स्विच दिया गया है, इसका यूज़ करके आपको इसके अंदर चार मोड देखने को मिलता है। चार मोड को आप कंट्रोल कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। और सामने की तरफ आपको ऑब्वियसली एक टू वाट का एलईडी लाइट देखने को मिलता है। तो ये आपका torch लाइट टू वाट का है, कंपनी क्लेम करता है। तो मैंने इसको एवरेडी का जो torch लाइट है उसके साथ कंपेयर करके देखा है। तो ये जो torch लाइट है ये दोनों torch लाइट काफ़ी सेम ब्राइटनेस प्रोवाइड करता है। तो हम लोग इस torch लाइट के बारे में बात करेंगे। तो आप अगर ये torch लाइट देखेंगे तो आपको यहाँ पे एबीएस प्लास्टिक देखने को मिलता है और इसका जो प्लास्टिक का क्वालिटी है काफ़ी अच्छा है। तो इसके अंदर आपको कोई भी स्क्रू या फिर कोई भी कुछ देखने को नहीं मिलता है। तो आपको यहाँ पे एक बटन दिया गया है, एक बटन से आप चार मोड को कंट्रोल कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसका जो पहला मोड है वो देख लेते हैं। तो आप अगर इसको एक बार प्रेस करेंगे तो ये ब्राइटेस्ट मोड में जलेगा। तो सबसे ज़्यादा ब्राइटनेस आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं कि बाहर आउटडोर में इसमें कितना ब्राइटनेस देखने को मिलता है और आप अगर इंडोर देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इतना ब्राइटनेस आपको देखने को मिलता है। और मैं लाइट को ऑफ़ कर देता हूँ। ऑफ़ करने के बाद आप देखेंगे कि कितना ब्राइटनेस आपको इसके अंदर देखने को मिलता है इंडोर आप अगर यूज़ करेंगे तो।
तो आप देख सकते हैं कि इंडोर में इतना ब्राइटनेस देखने को मिल रहा है और आउटडोर में आपको उतना ब्राइटनेस देखने को मिल रहा है। और उसके बाद आपको यही बटन को प्रेस करना है इसका दूसरा मोड में जाने के लिए। तो इसको आप अगर प्रेस करेंगे तो ये थोड़ा सा डिम मोड में चला जाएगा। आपको शायद इसमें कैमरा में समझ में नहीं आएगा। तो ब्राइटनेस आप बाहर की जो आउटसाइड मैंने व्यू दिया है उसमें आप देखिए, तो आप देख सकते हैं कि इसमें थोड़ा सा कम ब्राइटनेस आपको देखने को मिल रहा है। तो आप मेरा हाथ देख सकते हैं यहाँ पे इंडोर पे। और उसके बाद आपको एक और मोड देखने को मिलता है, ब्लिंकिंग मोड इसके अंदर देखने को मिलता है। तो इसको ही आप अगर प्रेस करेंगे तो आपको ब्लिंकिंग मोड देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं कि ये जो ब्लिंकिंग मोड है ऐसा आपको देखने को मिल रहा है। और आउटडोर में भी आप अगर देखेंगे कंप्लीट डार्कनेस में तो आपको ब्लिंकिंग मोड कुछ इस तरह देखने को मिलता है। तो आप अगर किसी इमरजेंसी में फंस गया है तो आपको ये ब्लिंक मोड काफ़ी हेल्प करेगा। और उसके बाद आपको torch को ऑफ करने के लिए यहाँ पे एक और बार प्रेस करना है, तो ये जो torch है ये ऑफ हो जाएगा। और उसके बाद इसमें ब्राइटनेस कंट्रोल करने का भी एक और ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आप अगर पहली स्टेप में इसको ओपन करेंगे या फिर ऑन करेंगे तो ऑन करने के बाद आप अगर इसका जो पावर बटन है इसको प्रेस करके होल्ड करेंगे, दो सेकेंड होल्ड करने के बाद इसका जो ब्राइटनेस है वो धीरे धीरे कम होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे कम हो गया है। और यही से आप अगर इसको ब्राइटनेस बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहाँ से ही बढ़ा सकते हैं। तो इसको आपको दो सेकेंड प्रेस करके होल्ड करना है, तो धीरे धीरे करके ये जो torch लाइट है इसका ब्राइटनेस बढ़ जाएगा। तो मतलब आपको इसके अंदर कंट्रोल काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। तो आप अगर ब्राइटनेस को कम करके इसको जलाना चाहते हैं आउटडोर में, आपको अगर कम रोशनी चाहिए तो आप इसका ब्राइटनेस को कम करके भी जला सकते हैं। तो इसमें जो आपको एलईडी देखने को मिलता है ये टू वाट का एलईडी देखने को मिलता है। इसके अंदर आपको बारह सौ एम एच का लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलता है। तो उस बैटरी को चार्ज करने के लिए आपको टू आवर्स के लिए इसको चार्ज में रखना है। वन एम्पेयर चार्जर में आप अगर लगाएंगे तो टू आवर्स में ये फुल चार्ज हो जाएगा। और इसका जो परफॉर्मेंस है और इसका बैटरी बैकअप है वो डिपेंड करता है कि आप कौन सी मोड में इसको चलाएंगे। तो आप अगर एकदम लो ब्राइटनेस में चलाएंगे तो आपको सिक्स आवर्स तक इसका बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। आप अगर इसको हाई ब्राइटनेस में एकदम फुल ब्राइटनेस में चलाएंगे तो आपको three hours two and half hours का बैटरी बैकअप इसके अंदर देखने को मिलेगा। और ये जो torch लाइट है DP 9178, इसका कुछ कॉन्स यानी कि जो भी चीज़ मुझे अच्छा नहीं लगा वो आपको मैं शेयर करता हूँ। तो इसमें जो आपको ब्राइटनेस या फिर लाइट का कंट्रोल मोड है वो एक ही बटन में दिया गया है। तो आप अगर इसको प्रेस करते हैं तो लाइट जलता है, उसके बाद डिमिंग मोड में जाता है, उसके बाद ब्लिंकिंग मोड में जाता है, उसके बाद ऑफ होता है। तो आप अगर चाहते हैं कि आप अगर फुल ब्राइटनेस में आपका जो torch लाइट है वो जले उसके बाद ही इसको तुरंत ऑफ करना है तो आप नहीं कर सकते, आपको इसको तीन बार प्रेस करना है उसके बाद ही ये ऑफ होगा। तो ये जो इसके अंदर जो सिस्टम दिया गया है ये थोड़ा सा इम्प्रूव हो सकता था। तो सिंगल प्रेस में आपको अगर ये torch लाइट का फुल ब्राइटनेस जो है उसको ऑन या ऑफ करने का अगर कोई ऑप्शन देता तो बहुत ही अच्छा होता, या फिर आपको डबल प्रेस करके लो ब्राइटनेस मोड में जाना या फिर ट्रिपल प्रेस करके ब्लिंकिंग मोड में जाना, ये सारा ऑप्शन अगर इसके अंदर दिया गया होता तो बहुत ही अच्छा होता। तो ये जो torch लाइट है इसका बिल्ड क्वालिटी, इसका जो लुक है ये काफ़ी अच्छा है। और उसके बाद एक और कॉन इसके अंदर है कि आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट देखने को मिलता है चार्जिंग करने के लिए।
और इसको आप अगर चार्ज करेंगे तो आपको यहाँ पे चार्जिंग के टाइम पे यहाँ पे एक रेड एलईडी दिया गया है। तो ये एलईडी चार्जिंग के टाइम पे ब्लिंक करता है और ये जब फुल चार्ज हो जाता है तो ये जो एलईडी है ये स्टिल हो जाता है और आपको इंडिकेट करता है कि ये लाइट फुल चार्ज हो गया है। और ये जो दूसरा torch लाइट है मैंने आप लोगों के लिए संभाल के रख दिया है, इसका सील मैंने ब्रेक नहीं किया है। ये मिलने वाला है आप लोगों में से किसी एक लाखी व्यूअर को, तो इसको मैं Giveaway कर दूंगा। और Giveaway में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को एक लाइक करना है और उसके बाद आपको कोई भी अच्छा वाला कमेंट कर देना है कमेंट सेक्शन के अंदर। तो इस तरह से आप Giveaway में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो रैंडम कमेंट पिकअप करके मैं इस torch लाइट को Giveaway करूँगा। तो आपको कोई भी एक ही कमेंट करना है, दो कमेंट नहीं करना है। दो कमेंट आप अगर करेंगे तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो कौन सी डेट पे मैं Giveaway करूंगा, तो इस वीडियो में आप अगर 500 लाइक्स को कंप्लीट कर देते हैं तो उसको नेक्स्ट डेट में मैं Giveaway कर दूंगा और आप लोगों में से किसी भी एक लाखी व्यूअर को ये torch लाइट मिल जाएगा। तो यही था DP 9178B torch light का रिव्यू। तो वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताइए और आपके मन में अगर कोई सवाल सुझाव क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इस torch लाइट का परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहां से इसको खरीद भी सकते हैं। तो मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।